असलाम अलेकुम स्ट्रेट्स रभी श्राली सद्री वैस सिल्यांडी वाद लोगतात्र में लिसानी अफ्कावगोली माइनेम इस्वाद श्राफ आप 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 हम इस कंसेप्ट को समझेंगे क्योंकि यह उस कंसेप्ट से ओन बढ़ आगे की तरफ ओके इस ट्रेट्स तो आप देखाने होंगे उमीद है हमारी करें की तरफ बढ़ते हैं लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि एक्टम एक निम्रल स्पीशी है अगर लोज और गेंग ऑफ अलेक्ट्रॉन हो जाए तो आपके पास एक स्पीशी चार्ट स्पीशी बन जाती है जो के आईन के लाता है इसी तरह आपके पास अगर लोज गेंग करें लाइक्ट्रॉन को तो आपके पास कौन सा यह वो स्पीशी बन दिया मालेक्ट्र आइन बन दिया एक्जाम्पल लिएक है हमने लास्ताइम भी बात की थी यह एक अटम है तो आपके पास आईन के लाए उसका जो श्पीशी बन दिया हुग आपके पास आईन के लाए इसी तरह आपके पास अगर एक मालेक्ट्रॉन है CH4 ठीक है इसमें से एक लेक्ट्रॉन रिमोग करते है तो आपके पास ऐन के लाए उन बात जा जाताए ठीक इससी तरह आईन तो भी एक मानी क्यूल है उसमें दो एक्ट्रॉन आपके लाए लेक्ट्रॉन को निकाल लिया जाए या डाल दिया जाए किसमें मालीकुल की अंतर तो आपके पास माल्यकुला अगर निकालने से तो हुदने रडा के आपके पास एक मालीकुल में से अलेक्टरोण निकाल जाए तो आपके पास negative charge की deficiency हो जाती है ठीक है negative charge की deficiency हो जाती है और positive charge dominant हो जाता है तो ketanic marginal iron पे charge कौन सा होगा charge कौन सा होगा positive charge positive charge for example हम बात करते हैं just like O2 plus की ठीक है N2 plus की NH3 plus यह आपके पास ketanic molecular iron है इसी तरह आपके पास anionic molecular iron है जो के बनते हैं gain of electron by a molecule molecule के gain तो आपके पास यह जाते है anionic molecular iron तो इसके chart कौन सा होगा negative क्योंकिश्ट आपके पास electron हमने insert किया है तो electron की जो तदाद है वो ज्यादा होगा है जिसकी वाज़ा से आपके पास anionic molecular iron है negative charge है जबके number of protons positive charge उतना ही है example के अगर हम बात करें तो O2 2 माइनस O2 1 माइनस ठीक यह आपके पास क्या है anionic molecular iron अच्छा यहाँ पर हम यह बात भी study करते हैं कि यह थैया ketanic molecular iron यह आपके पास more abundant है more abundant याँ कि ज्यादा पाई जाते है nature में और यह आपके पास है यह आपके पास less abundant है अच्छा इसकी वज़र क्या है आप देखें इसको एक example से सुमझते हैं कि आपके पास एक balloon है उसमें आपने एक एक को insert किया ठीक और उसको stretch कर लिया है tight कर लिया बिल्कोई अब उसमें मजीद हवा परना मुश्किल बात है हमारा system collapse न कर जाए बज़ाए इसके कि उसमें से हवा निकाल ली जाए तो वो असान बात है ठीक तो ketanic molecular iron कि आया है कि electron के laws से बनते हैं laws of electron यानिकि इसी molecule में से electron को निकालना असान बात है जबकि उसमें insert करना gain उसको करवाना ये मुश्किल बात है क्योंकि molecule का जो है out of mole shell उसकी जो specie molecule है ये एक stable specie है इसका octet tool complete होता है तो इसमें से निकालना electron को असान बात है लोस करवाना जबकि इसके अंदर जहाँ वो gain इसको करवाना इसके अंदर electron को insert करवाना ये मुश्किल बात है तो ये आपके पास ये लैस से बात है ठीक हो क्याश ट्रेंट्स इसकी मिसाल हम इस तरह भी दे सकते हैं कि आपके पास एक गलास है जहाँ उसमें पानी है ठीक है और उस पानी वो फुल जहाँ उसको आपने भर लिया उससे अब उसके अंदर मजीब पानी उन्डेलना जहाँ वो मुश्किल बात है जबकि जहाँ वो गिर जाएगा उसके वार्स के जरे से लेगे अब उसके पानी निकाल ले तो हो असान बात है ओके फॉर्मेशन की अगराँ बात करें तो यह कैसे बनते हैं तो यहाँ आपके रहना ही लिकता हूं बाइपासिंग बाइपासिंग अल्फा जहाँ बीटा गेमा X-rays and electrons यह रेस पास करके किस में से थ्रू गैस थ्रू गैस में से हम इन रेस को यह हाई ली अलेज़िक रेस है पास करके गैस में से हम मल्टर आइन को बना लेते हैं इसको विचलाइज करने के लिए हम इस एलिया को एक हैथोर्डरी देख देख दें सिंपल सी है पैटरी के साथ उसका मैंने आटेज किया है हम एलेक्ट्रो बीज़ पर इस्टोरेंट्स आक के पास जो एलेक्ट्रोन बीज़ है यह मैंने पर पैडिविलर ड्रा कर दी ठीक हमने क्या दिया एक molecule यह है ठीक है जब फोर इंपर हमारे पास CH4 methane एक molecule है इसको हमने electron beam से पास कर दा है तो आपके पास क्या हुआ कि molecular iron generate हो दा है molecular iron अच्छे इसके पिछे लग मेकनिजम क्या है मेकनिजम होता ही है कि आपके पास जो atom है उसके आप्रमोशन में और necklace के electron revolve करते है तो आपके पास जब electron beam से ट्रांसक्र होता है तो यह electron इस electron को repel करता है और repel करने के वएदर से इसको no count कर देता है यहां से निकाल देता है जिसकी वजह से यहां के क्या होता है कि electron deficiency आ जाती है लेंटों की कम ही आ जाती है तो पोस्टिव चार्ज बढ़ जाता है कुंके प्रोटोंस दो नहीं है तो आपके पास मॉल्गर आइन के आवो फॉंफ हो देते हैं अचा इसके बाद आपके पास है अप्लिकेशन क्या है मॉल्गर आइन को जनरेत कर नहीं है तो हमें स्ट्रक्चर के बारे में इंफर्मेशन देगा कैसे मिलती है हम की मॉल्गर आइन को जनरेत करते हैं मास स्पेक्रोमेटर में के लिए निउटल स्पेक्षी को इडेंटिफाइने करता है इस वज़ए से हमें और आइन जनरेत करना पड़ता है मॉल्गर उसके जरीये से हम उनके स्ट्रक्चर के बारे में जाते हैं तो आपके पास अगर हम बात करें हमें CH3 की जो कि हमें स्ट्रक्चर देगा किसका मेथेन का तो इसका स्ट्रक्चर हमें यहां वो स्पेक्ट्रमीटर बता देता है ठीक होगे स्ट्रक्चर होता है यहां आगे पड़ें के मजीग आपके इससे फिल्यट कुछ M.C.Q है जो कि बहुत कें क्फ्योजिंग M.C.Q दो स्ट्रक्ट्रक्ट को लगते हैं जाब इसमारी को इस ख्रिकता हूं और इसमें गलत होगे तो उसको इडेंटिफाय करने का असान तरीका ग्या तो इसको इसको करने का असान तरीका गात थें सब्सक्राइब करें कि कौन सा मलیکूलर आइन है और कौन सा नहीं है तो आप देखें चिए सिंपल टेखनीक यह है कि आप किसी भी मल्कूलर आइन का जो पोजिटिग या नेक्टिग चारजल हो हटागे हटाने के बाद इसे देखें आया कि वो मालीकूल है के लिए तो अगर वो मालीकूल हुआ तो इसका आइन भी मालीकूलर आइन होगा वगरना वो नहीं है For example, अगर मैं इसका गया है पोजिटिव चार्ट हटाम का हम भी जानते हैं कि CH3 is not a molecule कि इसके खापन की विलेंज से साथिस्वाई नहीं है, जब के लिए क्या है यह एक मालीकूल है entsatar放 ऑने को बिल्कूल यह parentsMO इं तो as negative is not, यह हो stable species और नहीं एक molecule है, यह hydroxyl iron है, ठिक water का extraction है water की, और यह आपके पास क्या सियोटू, carbon dioxide एक molecule है, stable molecule है, तो आपके पास यह molecular iron होगा और यह नहीं होगा, तो स्ट्रेंट्स आठ हमने किया, molecular iron को स्ट्रेटिक या definition, इसकी types, ठिक, formation, application और कोचे, ncq के लिया से point of view, अपना ख्यार रखें, अलाफस.